Hello everyone, welcome to my channel. Protein हमारे शरीर के लिए बहुत ज़रूरी है, ये तो हमें पता ही है। तो वेजिटेरियन प्रोटीन हमें मिलता है दाल, paneer, टोफू और चना और भी बहुत सारी ब्रोकली है, बहुत सारी चीज़, पीनट है, बहुत सारी चीज़ों से मिलती है। तो आइए चलिए आज हम इन्हीं चीज़ों में से कुछ चीज़ों से बनाते हैं बहुत ही हेल्दी, सुपर हेल्दी और प्रोटीन से भरपूर नाश्ता। ये हमने काला चना रात भर भिगो लिया है। भिगो के सुबह उसको प्रेशर कुकर में उबाल लें, बिल्कुल थोड़ा सॉफ्ट होने तक उबाल लें। ये मूंग की दाल है, मैंने छिलके वाली ली है, इसे भी रात भर हमने भिगो दिया था अच्छे से धो के। उसके साथ हम लेंगे एक बड़ा चम्मच हमने अदरक कसा हुआ लिया है, आप कम भी ले सकते हैं, आपको कम पसंद हो तो। दो से तीन हरी मिर्चें कटा हुआ और लेंगे मुट्ठी भर हरा धनिया कटा हुआ। ये हमने लिया आधा कप सोयाबीन का आटा और वन फोर्थ कप हमने लिया है चावल का आटा और आधा कप paneer, क्रम्बल paneer लिया है हमने, ये आप ग्रेट कर सकते हैं। और हमने हम लेंगे आधा कप दही। तो इसमें सोयाबीन, paneer, इन सब में बहुत प्रोटीन होता है और चने में होता है, दाल में भी। और हमने जो चना उबाला था वो पानी हमने रख लिया, वो पानी हम यूज़ कर लेंगे। पहले हम चने को जो हमने भी रात भर भिगो के प्रेशर कुकर में उबाल लिया था, इसको पीस लेते हैं। तो बारीक पेस्ट बनाएंगे और जो हमने उबले हुए चने का पानी रखा था उसको मिला लेंगे थोड़ा थोड़ा करके और बिल्कुल बारीक पेस्ट बना लें। पहले आधा मिलाते हैं, ज़रूरत होगा तो फिर पूरा मिला के बारीक पेस्ट बना लेंगे। इतना आप बाकी का भी मिला लेते हैं, एक बार और पीस लेते हैं इसको कि बिल्कुल स्मूथ हो जाए। ये देखिए हमारा पीस के तैयार है चना। इसे हम जैसे हमें सब में मिक्स करना है, बड़े से बाउल में डाल लीजिए उसको। और उसी मिक्सर ग्राइंडर में जो हमने मूंग भिगो के रखा था, मैंने छिलके वाली मूंग लिया है, आप चाहे तो धुले हुई मूंग भी ले सकते हैं। रात अच्छे से धो के आप दो घंटे भी भिगो सकते हैं, वैसे मैंने रात भर भिगोया है। पानी निकाल के अब इसको भी हमें पीसना है। इसके साथ आधा कप दही डाल देंगे उसी में कि अच्छे से सब कुछ ब्लेंड हो जाए। अब इसको भी हम एक बार चला लेते हैं। अब आधा कप हम paneer इसी में मिला देंगे, लेकर अच्छे से एक बार और ब्लेंड कर लेंगे। बिल्कुल स्मूथ बैटर तैयार हो जाएगा हमारा। बिल्कुल इडली डोसा का जैसे बैटर होता है गाढ़ा, वैसे ही बैटर हमें बनाना है, इसमें घोल बनाना है। अब सब एक साथ मिक्स कर देते हैं। मसाले मैंने चाट मसाला, जीरा पाउडर वगैरह डाला है, आप अपने हिसाब से मसाला भी डाल सकते हैं, अपने पसंद के हिसाब से। आप प्याज भी डाल सकते हैं कटा हुआ। अब वन फोर्थ कप हम लेंगे इसमें चावल का आटा, आधा कप सोयाबीन का आटा हमने इसलिए लिया, सोयाबीन बहुत प्रोटीन होता है। और चावल का आटा लिया कि हमारा chila जो है काफ़ी क्रिस्प हो जाएगा। अच्छे से आधा कप सोयाबीन का आटा डाल के हमने मिक्स कर लिया। वन फोर्थ चावल का आटा, वन फोर्थ कप चावल का आटा डाल दीजिए।
और थोड़ा पानी डाल दीजिए। हम एक कप पानी हमने थोड़ा थोड़ा करके डाला है। आप एक साथ मत डालिए थोड़ा थोड़ा करके ज़रूरत के हिसाब से पानी डालिए। बिल्कुल बहुत ज़्यादा पतला नहीं, गाढ़ा ही घोल हमें बनाना है। बिल्कुल जैसे आप इडली डोसा बनाते हैं या केक का बैटर बनाते हैं, वैसे ही हमें घोल बनाना है। तो थोड़ा थोड़ा पानी डाल के हमें गाढ़ा घोल बना लेते हैं। हमारा घोल तैयार है बिल्कुल। कुछ स्मूथ बैटर बन जाएगा एक। पानी आप थोड़ा थोड़ा करके ही डालें। और मैंने दो हरी मिर्चें डाला है। तो आपको ज़्यादा पसंद हो तो आप ज़्यादा दो तीन तीन चार डाल सकते हैं या बच्चों के लिए बना रहे हैं तो कम डालिए। और एक बड़ा चम्मच हमने अदरक डाला है कस के, कसा हुआ अदरक, हमें अदरक पसंद है, लेकिन अगर आपको पसंद नहीं है तो आप आधा चम्मच भी डाल सकते हैं। आधा से एक इंच का टुकड़ा अदरक आप कस लीजिए, दो हरी मिर्च और मुट्ठी भर हरा धनिया कटा हुआ। दो से जगह आप ज़्यादा भी हरी मिर्च डाल सकते हैं और कम भी, जैसा मैंने कहा अगर बच्चों के लिए बना रहे हैं तो कम डालें। और अच्छे से मिक्स कर लेते हैं, नमक डालते हैं स्वाद अनुसार। मैंने डेढ़ चम्मच नमक डाला है, आप एक, आप अपने टेस्ट के हिसाब से डालिए, एक बार आप बीच में टेस्ट भी कर सकते हैं, अगर ज़रूरत हो तो दोबारा डाल लें। एक चम्मच जीरा पाउडर मिलाएंगे हम और एक चम्मच हम, एक छोटा चम्मच जीरा पाउडर, एक छोटा चम्मच चाट मसाला। मसाला आप अपने हिसाब से मिला सकते हैं और आधा चम्मच काले मिर्च का पाउडर। काफ़ी स्पाइसी अच्छा बनेगा। आप चाहे तो इसमें बारीक कटा हुआ प्याज भी डाल सकते हैं। अब इसे आप 10 मिनट ढक के रख भी सकते हैं, लेकिन मैंने तुरंत ही बना लिया इसको। अब इसे हम chila बनाएंगे और chila भी आप बिल्कुल पतला डोसे की तरह भी बना सकते हो, वो मैं बाद में दिखाऊंगी, और मीडियम थिक भी बना सकते हैं। अब इसको गरम पैन गरम करके उसमें अच्छे से फैला देते हैं। एक बड़ा चम्मच डाल के उसको अच्छे से फैला ले। जितना पतला करना चाहते हैं आप कर, कर सकते हैं। बाद में एक मैं आपको बिल्कुल डोसे की तरह बिल्कुल पतला करके भी दिखा दूंगी। अच्छे से फैला के थोड़ा ऊपर से तेल डाल देंगे, चारों तरफ से किनारे किनारे से थोड़ा तेल डाल दें। आप ऑलिव ऑयल या कोई भी तेल आप यूज़ कर सकते हैं। अब थोड़ी देर कुक होने देते हैं। जब गोल्डन, ये देखिए एक बार चेक कर ले, ये ब्राउन हो गया तो पलट पलट दे। थोड़ा सा उठा के किनारे से चेक कर ले, अगर ब्राउन होने लगा है तो पलट के दूसरी तरफ भी हल्के से हल्के हाथ से दबा के उसको कुक कर ले।
ये हमारा बिल्कुल रेडी है, पलट देते हैं एक बार। ये देखिए दोनों तरफ से ब्राउन हो गया, गोल्डन ब्राउन हो गया अच्छा खासा। और अगर आपको जितना क्रिस्प चाहिए तो आप सिमर पे बिल्कुल धीमी आंच पे पकाइए, और मुलायम चाहिए, सॉफ्ट चिल्ला चाहिए तो मीडियम फ्लेम पे करिए, और अगर बिल्कुल क्रिस्प चाहिए डोसे की तरह तो बिल्कुल धीमी आंच पे आपको कुक करना है। ये हमारा तैयार है, बिल्कुल गर्मा गर्म तुरंत सर्व कीजिए चटनी अचार किसी के साथ भी। और बाकी सारे भी ऐसे ही बना लेते हैं। पहले एक चम्मच डालेंगे, फिर अच्छे से फैला के फिर चारों तरफ से तेल डाल लेंगे। फिर थोड़ी देर बाद एक किनारा उठा के चेक कर लेंगे, अगर गोल्डन ब्राउन होने लगा है तो उसे पलट के दूसरी तरफ भी हल्के हाथ से दबा के कुक कर लेंगे। ये देखिए एक मैंने दिखाई है, बिल्कुल पतला किया है मैंने, बिल्कुल पतला, बिल्कुल डोसे की तरह बना है ये। और बिल्कुल सिमर पे पकाया है तो बिल्कुल कुक किया है सिमर पे इसको, तो बिल्कुल आपका डोसा जैसे होता है क्रिस्प वैसा ही बनेगा। तो ये आपकी मर्जी है, आप जैसा भी चाहे बना सकते हैं। और बिल्कुल क्रिस्प करने के लिए आपको थोड़ा पेशेंस रखना पड़ेगा, तो बिल्कुल धीमी आंच पे बनाना पड़ेगा। अब जो बचा है उसमें हमने आधा चम्मच फ्रूट सॉल्ट डाला है, इनो डाला है और थोड़ा सा पानी, तो अच्छे से मिक्स कर लें। बाकी के हम अप्पे बना लेंगे। तो अप्पे पैन गरम करके थोड़ा थोड़ा तेल डाल लीजिए। अब उसको एक एक चम्मच सारे अप्पे होल में डाल देते हैं, करके ढक दीजिए। ढक के बिल्कुल सिमर लो मीडियम फ्लेम पे उसको कुक कर लेते हैं जब तक गोल्डन ब्राउन ना हो जाए। अब ये हो देखिए ढक्कन हटा के पलट दे, ये हमारा ब्राउन होने लगा है, हो गया पूरा अच्छे से। पलट के अब ढकना नहीं है, अब खुले ही आप दोनों दूसरी तरफ भी आप कुक कर लीजिए, ब्राउन कर लीजिए। तो आप इसे chila भी बना सकते हैं और बिल्कुल डोसे डोसा डोसा भी बना सकते हैं और अप्पे भी बना सकते हैं, ये आपकी मर्जी है आप क्या बनाएंगे। ये देखिए दोनों तरफ से कितना फूले फूले हैं, ऊपर से क्रिस्प है और अंदर से बिल्कुल सॉफ्ट और बहुत ही स्पाइसी, बहुत ही बढ़िया है टेस्ट। तो चलिए सर्व कीजिए गर्मा गर्म किसी भी अचार चटनी के साथ, बहुत ही अच्छा लगेगा और हेल्दी तो है ये, सुपर हेल्दी और प्रोटीन से भरपूर नाश्ता। Thank you, thank you everyone for watching.